So welcome back guys Guys इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम Fetch की API को कैसे यूज करते हैं और Fetch की API से हम Get की रिक्वेस्ट कैसे कर रहे होते हैं अब ये Get की रिक्वेस्ट क्या है Fetch की API क्या है ये सारा कुछ हम इस वीडियो में देख रहे होंगे और इस वीडियो में हम promises को देखेंगे कि हम कैसे utilize करेंगे पिछली वीडियो में हमने promises को बनाना सीखा था इस वीडियो में हम utilization उसकी देखते होंगे तो चलते हैं अपनी computer की screen पे और check out करते हैं कि हम कैसे patch key API इसको use करेंगे और हम promises के more advanced features को हम सीख रहे होंगे तो यहाँ पर देखें कि हमने सबसे पहले यह introduction लेना है कि हमाँ फैच की API होती क्या है पैच की API बेसिकली हमारे पास कुछ ऐसा प्रोवाइड करती है कि हमने actions को create करना होता है और promises actions के तुरू हमने फैच की API से data ले के आना होता है किसी भी API के तुरू अब जेसन प्लेस होल्डर और रेक्रीस जो हमारे पास है request response इसका फुल पॉम है यह दो website है जो कि हमें मोक API प्रोवाइड करती है अब इन मोक API का क्या काम है इन चीज को हम चेक आउट कर रहे होंगे जो सब पहले हम यहां फेच करते हैं हमारे पास की API हमें क्या क्या चीज़ें पर्वाइड करती है फैच की API basically हमारे पास करती है।ege की API हमारे पास एक ऐसा टूल अड़े हम सारी आपी क्रेंस को क्या सकते हैं कीflower सकते हैं ऑप मन पार बेसिकली ओर टाइब की कीस विए सब्स्सक्राइब की डिली की रिक्वेस्स होती है यह आगे आने वाली वीडियो तो मैं यह अभी के लिए कि में आप Lesus करों एक हमने उडा किसी बीशन सी डॆटा अगर लेके आना है तो हम इएप को यूज कर रहे होते हैं तो हमारे पास जावा स्क्रिप्ट में जैसन प्लेस होल्डर और रिक्वेस्ट रिस्पॉंस एक वेबसाइट दो वेबसाइट से हम एक्जैंप्ली मॉक डटा लेके आएंगी इस वीडियो में और उस डेटा का फैच आउट करवाके अपने हम दिखाएंगे और देखेंगे कि उस डेटा को हम कैसे कहां से लेके आएं और क्या उसके नेटवर्क कॉज़िस हैं इन चीजों को हम इस वीडियो में देख रहे होंगे अभी मुझे लगता है कि यह चीज़ें थोड़ी सी आपके पास एरफूल होंगी और थोड़ी से कॉम बड़ी वीडियो को चैक आप जरूर कीज़ेगा उसमें वहने सिंक्रोन और यह सिंक्रोन तास्क को जरूर परफॉर्म करवाया हुआ है यह चीज को हम इस वीडियो में देख रहे हैं हमारे पास फैस की एक इंटरफेस पर बाइट करते हैं जो कि हमारे पास यह पर अब रिक्वेस्ट्स क्या है इस वीडियो में आपको सारा को बता रहा होंगा इस वीडियो में हमριक्वास इस का होता है यह विडियो कहा है इसलिए और बचाइए करना इन चेक आपका ही को हम प्रामिसीज को कैसे यहां पर युटलाईज करते हैं बनाना हमने सीखा ते पिछ वीडियो में तो आफ पिशली वीडियो को जरूर चेकाऌट कीएगा तो इस वीडियो में हम उस उस फ्रामिसीज को जादा तर जो यूटलाईजेशन एंडस्ट्री में की जाती है ऐकonne इसके samples code आते हैं तो अब हम आगे हैं अपने VS code की screen पे और VS code की screen पे मैंने एक new folder बनाया है और उस folder के अंदर मैंने index.html की file मैंने रखी है अब यहां पे हम चीज को देखते होंगे कि यह boilerplate हमने पहले create की थी HTML के code से आप देख सकते हैं आप यहां पे यहां पे ऐसे लिखना है तो आपके पास यह boilerplate वोड़ी VS code आपको देदेगा अब यहां पे हमने script का tag यहां पे use करना है तो script के tag को use करने के साथ साथ हम यहां पे ऐसे script के tag को use करते हैं यह simple जैसे JavaScript में यह चीज़ की जाती है वैसे ही है और उसके बाद हमने क्या करना है हमने कौंस लिखके एक हमने लिखना है data अब यहां पे data लिखके हमने fetch की जो API है fetch क्या जो function है इस function को हमने use करना है यह basically हमारे पर promise है यह promise हमें provide करता है कि हम कैसे अपने data को किसी भी API से application protocol से लेके आते हैं सबसे पहले हमने json placeholder को use करना है तो json placeholder आपने google पर जाके json placeholder लिखना है तो आपके पास यह website आ जाएगी इस website पर आपने जाना है तो आपका ऐसे interface आएगा इस interface पर आपने scroll down करना है और scroll down करने के साथ साथ आपने यहां पर कुछ आपके पास mock data resources आपके पास यहां पर available होंगे यहां पर आपने कुछ भी data resource को उठाना है मैं यहां पर users को उठाता हूँ तो यह हमें data print करके देगा अब यहां पर इस URL को आपने copy करना है इस URL को आपने copy करके और यहां पर पे पेसे कर देना है अब इसके साथ साथ आपने क्या करना है आपने एक प्रोमिज्य जैसे DEN को हमने यूज किया था इसी तरह हम ने DEN और कैज को यहां पर यूटलाइस करना है यहां पर अपने इस Singer को यापके इंब्स सर्वेर पर आफन करने और live server को on करने के साथ साथ यहां पे हम अपने live server को on करते हैं और यहां पे मैं इस live server को इसके साथ रख देता हूँ ताकि आपके पास better view आजे और यहां पे हम console को open करते हैं console को open करने के साथ यहां पे हम अरपर यह console open हो जाता है अब हमने सबसे पहले क्या चीज करनी है हमने डाटा लेके आना है इस URL से जो URL हमने यहां पर यूटलाइस किया है उस URL से हमने यह डाटा को लेके आना है जब हमने डाटा को लाना है तो हमारे पर प्रॉमिसिस के थरू हमने यह चीजें करनी है तो आपको पता है कि Promises के पहले और इस data को हम क्या करेंगे जब भी हमारे पास यह data आ जाएगा तो हम इसे console log करवा देंगे data को इसके साथ हमारे पास हमने पिछली वीडियो में यह भी देखा था कि एक हमारे पास finally और catch के भी हमारे पास methods होते है catch method जो होता है वो आपके पास error के लिए use होता है तो हमने यहां पे जब भी कोई API हमे data ना दे और error दे तो हम यहां पे उस error को console log करवा देंगे और error console log करवाने के साथ हमारे पास यह चीज आ देगी तो अब यहां पे अगर देखते हैं तो यहां पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास 10 records आ गये हैं कि हमारे पास जो यहां पे हमने data यहां पे user ने हमें दिया था वो हमने यहां पे data को फैचा ऊट करवा के यहां पे console लगा दिया है अब यहां पे हम यह हैं कि हम document को हम यहां यह करते हैं document.write को यहां पर data को लखते हैं तो आपके पास यह promise कहीं गाया और जाभ यह resolve होगा तब यहां पे हम promise को यहां पे console log के साथ साथ हम यहां पे document पे write करते हैं तो यह देखें object object इसने कहा है इसको conversion करनी बढ़ती है यह basically हम raw javascript में यह चीज़ कर रहे हैं तो raw javascript में conversion के through ही हम यहां पे इस data को perform कर सकते हैं तो यहां पे हमने इस चीज़ को check out कर लिया है देने कि इस चीज़ करते हैं एस चीज़ को अब हम देख रहे होंगे तो हम यहां करते हैं यहां यहां पर godey के अंदर शक्ताइक यूज़ करते हैं के टइक को हम को सबसे पहले हमつे और के साथ यह कहते हैं के fetch API examples यहां पर लिखते हैं और fetch API example के साथ साथ हमारे पास क्या आता है हम आपर div के साथ हम यहां पर ID में कुछ भी post लिख लेते हैं तो अब यहां पर हमने क्या करना है जब भी हमारे पास जब resolve हो यह promise resolve हो तो हमने display करवाना है अपने page के ओपर यह data को अब यहां पर इस data को जब आपने display करवाना है तो इस data को display करवाने के लिए आपके पास मुक्तलिफ methods है अब हम यहां पर inner HTML के method को use कर रहे होंगे तो inner HTML के method को हमने कैसे use करना है document यहां पर लिखके document में हम यहां पर यह जो ID है इसको get करते है get element by ID करके और इसके साथ साथ हम यहां पर post का जो हमने ID है उसको get करना है जहां पर यह जो post की ID है इस brief के अंदर मैं यह सारों को दिखाना चाहा रहा हूँ तो सबसे पहले हमारे पास क्या चीज थी हमारे पास जो data था उस data को हमने ज़रा visualize करना है कि उस data के अंदर हमारे पास क्या क्या चीज़ें आ रही है तो हम सबसे पहले क्या करते हैं इसको हम जड़ा एक फोर्दी सेख हम यहां पे इसको console log की करवाते हैं और console log करवा के पहले इस data को चेक करते हैं कि इस data के अंदर हमारे पास आ क्या रहा है तो हम नीए डाटा को यहां पे लुकरते हैं तो हमारे पास आइडी आ रहा है इसके साथ साथ नेम आ रहा है फूमनमबन आ रहाँ है is but Another उसको एज़ा करवान है और में यहां यहांपे निशेड़ों आ देड़ यहां पेच की API को आप most probably exeos के साथ यूज़ कर रहे होता है वो भी आपको आगे आने वाली वीडियो में जरूर पता चलेगा कि exeos हमारे पास क्या यूटलाइज करता है तो हमँने data.name को यहाँ पे पहले सबसे पहले दिखाना है और जैसे यहाँ पहले दिखाया है तो इसने यहाँ पूझे undefine दिया है तो undefine इसकाऊ करना है यह करना है क्यूंकि हमारे पास जो data है वो data तो हमारे पास आ रहा है हम जहां पर अगर utilize करवाएं कि हमारे पास data क्या है तो हम यह कह सकते हैं कि हमारे पास जो data आ रहा है वो हमारे पास अभी इसने undefine क्यों कहा है इस चीज़ को हम यहां पर जरा check out करते हैं क्योंकि हमारे पास जो data है वो हमारे पास एक array है data हमारे पास एक array है हमने एक array को यहां पर utilize करवाना है तो array को हमने जब alterate करवाना होता है तो हम loop के methods को use कर रहे होते हैं तो हम यहां पर एक और चीज़ कर सकते हैं कि हम simply एक user का data यहां पर लें और एक user का data को display करवा दें तो हमारे पास अब जो है वो हमारे पास एक object आएगा और इस object को हम यहां पर display करवा सकते हैं तो हम एक object को यहां पर display करवा के checkout करते हैं और बाद में loops को use करेंगे और लूप को यह चेक आउट करेंगे लूप से के हम कैसे यह लूप के दूप कर सकते हैं अब मैंने data.name किया तो हमारे पास जो data हमने लूप में आ रहा था उसमें से पहली वाली एंट्री यहां पर मैंने URL में निकाली और उस पहली वाली एंट्री को यहां पर मैंने डिस्प्ले करवा दिया अब इसी तरह हमारे पास data.email भी है यहां पर हमारे पास आ रहा है और इसी तरह हमारे पास हम कह सकते हैं कि हमारे पास data के जो यूजर नेम है वो भी हमारे पर यूजर नेम यहां पर आ रहा होगा तो उसको भी हम डिस्पले करवा देते हैं data.username और यहां पर data.username भी हमारे पर डिस्पले हो गया अब यहां पर हमने json placeholder की API को यूटलाइस किया और json placeholder की API को यूटलाइस करने के साथ हमने यह चीज चेक आउट की कि हम कैसे json की API के तुरू ही हम अपने data को यूटलाइस कर रहे होते हैं अब यहां पर हम यह कर सकते हैं कि हम एक for loop यहां पर यूज करें और for loop को यूज करके अपने data को जो हमने पहले array देख रहे थे उस array को यहां पर हम यूटलाइस करवा रहे हो तो हम उस चीज को भी चेक आउट करेंगे अब इसके साथ साथ हमारे पास एक और हमने API की बात की थी अब API कौन सी हमने का था हमने request response API का था जिसे आप REC or REST API कहते हो तो यहां पे आपने scroll down करना है scroll down करने के साथ साथ आपने request पे click करना है और paste to पे यह जा रहा है इसके साथ हमने यहां पे अपना क्यूंकि हमने एक JSON format में data को लेना है तो हमने इस data को यहां पे इस URL को कॉपी करना है और इस URL को कॉपी करके यहां पे paste कर देना है यह आपके पास सारा code जो होगा वो आपके पास available हो जाएगा GitHub पे आप यहां से check out कर सकते हैं कि इस code को आप कैसे utilize कर सकते हो तो यहां पे मैं इसको for this sake आपके लिए मैं यहां पे comment कर देता हूं और यहां पे मैंने यह चीज को लेके आ गया हूँ अब यहां पे हमारे पास क्यूंकि हमने अभी data के source को check out नहीं किया data के इस format में आ रहा है तो इसको हम यहां पे check out करते हैं और यहां पे इसको हम console करते हैं data के अंदर हमारे पर data है और उसके अंदर हमारे पास avatar email और हमारे पास मुक्तलिफ चीजे अवेलेबल हैं तो अब यहां पे हम यह utilize कर सकते हैं कि data के अंदर हमारे पास data है और यहां पे वह email है तो अगर देखें तो हमारे पार यह पे यह email इसने दिखा दिए है और यहां पे अब यहां पे हम image के एक tag को use करते हैं और इसके source के अंदर हम क्या करते हैं source के अंदर हम यहां पे a string utilize करते हैं query string जिसे string literally कहा जाता है तो हम इसे वह उसे यहां पे utilize करते हैं और यहां पर हम क्या कहते हैं data.avatar जो है data.avatar उसको यहां पर हम ले के आते हैं data.avatar क्यों नहीं आ रहा है इस चीज को हम सरय उप्लाइज करते हैं इसको कंसोल लोग भी हम हटाते नहीं है कंसोल लोग भी हम लगा जाते हैं ताके हमारे पास जो data है वो हमें देखे data.avatar और इसके बाद हमारे पास avatar आएगा तो यहां पर हम avatar को ले कि आते हैं data.avatar यहां पर हमारे पास SAI का data यह देखो हमारे पास data.avatar हमारे पास यहां पर आगया इसके साथ साथ हमारे पास मुफली चीजें भी है जिन इस चीजों को हम यूटलाइज कर सकते हैं उन चीजों को यूटलाइज करना बहुत इजी है और यहां पर पैस्ट करना data को बहुत इस वीडियो में फैच की हुलिए करते हैंवरे पास चीजों के साथ में प्लेस हो मस opioid के मोदीद हैं उन चीजों को भी आने अली वीडियों में हम यहां पे चेक आउट कर रहे होंगे लेकिन इस टूरियल के लिए यहां सकी था तो अखली वीडियो में दुरूर मिलते हैं लाइक सब्सक्राइब आपने कर देना है वो करना दरूरी है मुझे जरूर बताईएगा कि आप ने कहते हैं पेच की एपेच को इपलाइज किया हुआ है और कर रहे हैं